प्रेगनेंट होने के लिए कितनी बार संबोग करना चाहिए? बहुत कॉमेंट कुछा जाता है एक बार दो बार हफते में कितनी बार दिन में कितनी बार हमें कंसीव करना है तो कितनी बार सेक्स करना चाहिए? चलिए आप करेंगे और कब करना चाहे ह। इसके बारे मैं बात करूँ गी। चैनल में नए है, subscribe कर दो और ऐसी बहुत सारी वीटियोस के लिए connected रहूँ। तो चलिए हम बात कर रहे थे कि ट्रेगनेंट होने के लिए कितनी बार सेक्स करना चाहे ह। कब-कब करना चाहिए, देखिए अगर आप conceive करना चाह रहे हैं, आज से conceive करना चाह रहे हैं, मान लो आज महीने का पहला देन है, तो सबसे पहले ये देखो, कि आपकी वाइफ का periods days क्या है अगर आपकी wife के periods days मान लो 7 तरीक से 15 तरीक तक होता है बहुत देन बता दिये यह उजड़ी 4-5 दिन की cycle होती है मान लो हम 7 से 15 तरीक तक की भी date लगा रहे है तो 15 तरीक आपको पता है कि 15 या 14 तक उसके periods खतम हो जाएंगे तो उसके exactly 14th day आपका शायद high ovulation days होगा basically आपको ovulation day का ध्यान रखना है अगर आप ovulation days के आस-पास sex perform करते हो तो conceive instantly होने के chances है अगर आप बिल्कुल periods days से पहले कर रहे हो या बिल्कुल periods कदम होने के बात कर रहे हो तो essay में conceive होने के chances बहुत कम होते हैं इसलिए हम इसको safe period भी कहते हैं period से जस पहले और periods के जब आप बहुत safe days होते हैं ऐसे में बिना condom के भी करते हो तो chances बिल्कुल ना के बराबर होते हैं कि conceive हो जाता है इसलिए अगर आप high days की बात कर रहे हो तो मैं बात करूँगे ovulation day के आस-पास मतलब 14th day of your periods 14th day में अगर मैं बात करूँ तो 13, 12, 15 ये वो peak days है जब आपके fertility rates high होता है क्योंकि इन दिनों आप female की body में से under-release होता है मतलब ovums और ovum जब sperm के साथ continuation में काम करते हैं तो आपका baby फटा-फटा-फटा-फट से fertilize हो जाता है ये problem उन females में आती है जिनके periods बहुत regular नहीं है PCOS के problem है शाद नहीं आता तो ऐसे में conceive होने की probability कम हो जाती है अब इसका इससे कोई relation नहीं है कि मेरे को कितनी बार करना चाहिए दिन में कितनी बार करना चाहिए ऐसा कोई criteria नहीं है इसके लिए market में ovulation kits भी आती है ovulation kits में आपको एक tentative days जैसे आपको पता है कि periods मेरे 15 को खतम हो रहे हैं तो मैं 28-29 को अपना सुबह morning का urine उसमें डाल दूँगी तो जैसी डालूँगी तो मुझे पता चल जाएगा कि आज मेरा fertility rate कितना हाई है उसके लिए parameter होता है कि इस से जादा green, blue, purple तो वो आपको पता चल जाता है कि हाँ उन दिनों मेरा high और उस समय आप try कर सकते हो conceive करना मुरोवर आप calendar method के साब से मतब दिमाग में days calculate करके भी कर सकते हो उन दिनों पे किया हुआ conception दो तीन बार, तिन में दो बार, तीन बार करा हुआ या एक बार भी क्या हुआ conception maximum chances देता है कि आप definitely आप conceive कर पाते हो मुरोवर जितनी healthy mother जितनी वो खुश है, जितना उसके अंदर आप से related प्रेम है, love है बच्चा करना चाहती है जितना वो mentally prepare होगी उतना ज्यादा conceive होने के chances बढ़ जाएंगे एक ही चीज़ का barrier है hormonal problems और अगर आप और आपके partner में या hormonal problems है आपका sperm अच्छा नहीं है या आपकी female की uterus में कोई problem है या reproductive tract में कोई issues है इसमें problem है, तो gynecologist का appointment आप पहले भी ले सकते हैं जरूरी नहीं कि बच्चा conceive होने के बाद ही उस doctor के बाद जाना चाहिए पहली भी आप एक gynecologist को दिखा के अपनी hormonal problems को treat कर सकते हैं ये important है जानना कि कितनी बार और कितनी समय से जादा सही समय पर करने से आपको conceive होने में जादा help मिलेगी चैनल पर नहीं समस्क्राइब कर लीजे और अगर आप डीटेल में जानना चाहते हैं कि evolution day को कैल से calculate करना चाहिए तो मैं next video में लेकर आणगी तब तक चैनल पर नहीं समस्क्राइब करें और अगर आप detail में आप और evolution day पर वीडियो चाहते हैं तो comment section में ओ लिखकर जरूर post करें